Welcome learners, this is your mentor, teacher and friend here. KVS की डेट डिक्लेयर हो चुकी है और KVS में लिटरेचर पोर्शन को हमको डिस्कस करना है। तो आज से हम अपना स्टार्ट कर रहे हैं एनसीईआरटी के सभी चैप्टर्स को कवर करने के लिए, ठीक है। तो क्लास सिक्स्थ की फर्स्ट स्टोरी है who did Patrick's homework. आज हम लोग यहाँ से स्टार्टिंग करने जा रहे हैं, ठीक है।
तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए, जो KVS का पैटर्न है वो छः से दस की एन सी, छः से लेकर के टेंथ क्लास तक की एनसीईआरटी को हमको डिस्कस करना है। वैसे तो ये बच्चों का सिलेबस है, लेकिन ये जो हमारे KVS के टीजीटी के एग्जामिनेशंस के लिए सिलेबस रखा गया है, उसका जो डेप्थ लेवल होगा और जो एग्जामिनेशन में आने वाले क्वेश्चंस होंगे उनका जो लेवल होगा ग्रेजुएशन लेवल का, ठीक है। तो एग्जामिनर कहाँ से क्वेश्चन बना सकता है ये तो वो ही जान सकते हैं। तो हमें ये जो लेसन है इसका थीम, इसका समरी है ना, और इसका जो, अ, लाइन टू लाइन हमें हर एक वर्ड को वो कैप की नज़र से भी बहुत ही अच्छे से देखना पड़ेगा, ठीक है, जिससे हम अपनी तरफ से कहीं कोई कमी ना छोड़े। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पैट्रिक नेवर डिड होमवर्क। जो पैट्रिक है, एक बॉय है, वो अपना होमवर्क कभी नहीं करता है। टू बोरिंग ही सेड, वो कहता है कि उसे बहुत बोरिंग लगता है। He played hockey and basketball and Nintendo. वो क्या करता है? वो हॉकी खेलता है, बास्केटबॉल खेलता है और निंटेंडो, ये सभी गेम वो केवल खेलता है, ठीक है। ये सब खेलना उसको पसंद है। निंटेंडो एक टाइप का गेम है, ओके, ये वीडियो गेम है। हिज टीचर्स टोल्ड हिम, उसके टीचर्स बोलते हैं, Patrick do your homework और you won't learn a thing. Patrick, तुम्हें तुम्हारा गृह कार्य करना होगा, नहीं तो तुम्हें कुछ भी याद नहीं हो पाएगा, ठीक है। एंड इट्स ट्रू, और ये सच्चाई है। Sometimes he did feel like an ignoramus. ये सच्चाई है, कभी-कभी वो अपने आप को फील करता है एक इग्नोरमस के तरीके। इग्नोरमस का मतलब होता है अज्ञानी, ठीक है। यहाँ आपको राइट साइड में वो कैप भी दिख रहा है, उसको भी पढ़ते जाना है, कुछ छोड़-, छोड़ना नहीं है। Ignoramus and ignorant person who lacks education, यानी अज्ञानी, ठीक है। But what could he do, लेकिन वो क्या कर सकता था। ही हेटेड होमवर्क, वो होमवर्क से काफ़ी घृणा करता है, ठीक है, वो होमवर्क से काफ़ी घृणा किया। One day, then one day he found his cat playing with a little doll and he grabbed it away. तब एक दिन उसने ये पाया कि उसकी जो बिल्ली है वो एक लिटिल डॉल के साथ में, छोटी सी, अ, डॉल के साथ में खेल रही है। And he grabbed it away, उसने उससे उसे खींच लिया, ठीक है। किसको खींच लिया? उस लिटिल डॉल को। टू हिज सरप्राइज इट, और फिर वो चौंक जाता है। It was not a doll, ये एक गुड़िया नहीं होती है, यानी वो एक गुड़िया नहीं थी। तो क्या थी, आइए देखते हैं।
Ji at all ji but a man of the tiniest size वो क्या था? वो एक गुड़िया नहीं थी, लेकिन एक आदमी था सबसे छोटे साइज़ का। ठीक है? He had a little wool shirt with old fashioned breeches and a high tall hat much like a witch's. He had a little wool वो उसने मतलब जो छोटा सा टीनियस्ट साइज़ का जो मैन था, उसने एक ऊनी शर्ट पहनी हुई थी और पुरानी फ़ैशन की ब्रिचेस पहनी हुई थी। ब्रिचेस होता है जो शूज़ होते हैं ना घुटनों तक के, उसी में मोजा जो है फिक्स रहता है, इस टाइप का कोई एक ड्रेस रहता है। ब्रिचेस और short trousers the writer here spell it for fun और राइम द वर्ड विचेस ठीक? जी बिल्कुल। And high tall hat much like witches तो जो uh, उसने ब्रिचेस पहनी हुई थी और हैट टाइप का हैट लगाया हुआ था किसके जैसा? विचेस के जैसा। विचेस मतलब जो चुड़ैलें पहनती है ना लंबी सी कैप जैसे आपको दिख रही है फिगर में ऐसा ही कुछ उसने पहन रखा था। और जो यहाँ पे जो राइटर है ना ब्रिचेस और विचेस को एक कोरिलेट करके थोड़ा सा फन डालने का यहाँ पे प्रयास कर रहे हैं ठीक है ऑडियंस को हंसाने का। जी। ही यील्ड तो वो चिल्लाया कौन? टीनियस्ट साइज़ का जो मैन था वो सेव मी मुझे बचाओ। Don't give don't give me back to that cat और मुझे वापस बिल्ली को मत दो। I will grant you a wish मैं आपसे ये विनती करता हूँ। ठीक है, करूँगा। आई प्रॉमिस यू दैट मतलब कि मैं आपसे प्रॉमिस करता हूँ कि आप जो बोलोगे, मैं वो काम करूँगा। ठीक है? तो Patrick could not believe how lucky he was तो पैट्रिक जो है वो समझ नहीं सका, उसको यकीन नहीं हुआ how lucky he was कि वो कितना ज़्यादा भाग्यशाली है। Here was the answer to all of his problems अब यहाँ पे उसकी सभी समस्याओं का एक जवाब था। सो ही he said उसने बोला if you only if you do all my homework till the end of the semester that's thirty five days हाँ तुम मेरा काम करोगे, ठीक है? और जब तक, कब तक करोगे? जब तक मेरा सेमेस्टर खत्म नहीं हो जाता, तब तक, ठीक है? और जो मेरा सेमेस्टर है, वो है थर्टी फाइव डेज़ का, ठीक? If you do a good job enough I could even get A's अगर तुम मेरा ये काम करते हो, ठीक है? I could even get A's तो हो सकता है कि मुझे एक ग्रेड मिले, ठीक है? The little man the little man's face wrinkled like a dishcloth तो जो आ, हाँ जी तो लिटिल मैन का जो फेस है ना उसने रिंकल्स ऐसे कुछ पड़े यानी अपने चेहरे को थोड़ा आ, ऐसे ऐसा फेस बनाया like a dishcloth thrown in a hamper जैसे कि कोई बकेट है ठीक है लिड से यानी जो कोई गंदी बकेट है उसमें जो है किसी कपड़े को गंदे कपड़े को फेंक दिया जाए इस तरीके से उसने अपना फेस बनाया किसने? लिटिल मैन ने ठीक है। ही किक्ड his leg तो उसने अपने पैरों को जैसे हिलाया यानी लात मारी, ठीक है। क्यों? क्यों ऐसा उसने क्यों किया? क्योंकि जो पैट्रिक था उसने अपने हाथों में उसे पकड़ रखा था, किसको? टीनियस्ट मैन को, ठीक है। एंड डबल्ड हिज फिस्ट और डबल्ड यानी कि अपनी हिज हिज फिस्ट फिस्ट का मतलब होता है मुट्ठी, ठीक है, फिस्ट मुट्ठियों को उसने डबल यानी भींचा, ठीक है। फिर And he grimaced. Grimaced का मतलब होता है ना कि फेशियल एक्सप्रेशन बनाना, ठीक है। And scowled and pursed his lips. Scowled का मतलब होता है कि इन एंग्री एक्सप्रेशन देना, ठीक है, यानी कि बहुत गुस्से वाला मुंह बनाना। तो उसने ऐसा गुस्से वाला मुंह बनाया एंड पर्स्ड his lips, और होठों को दबाते हुए बोला, ओह I am cursed, अरे मैं कि-, कितना जो है, अ, शापित हूँ, ऐसे उसने बोला, एक्स-, अ, एक्सप्रेशन दिया। But I will do it, लेकिन मैं इसको करूँगा, ठीक है। अच्छा, ये जो टिनियस्ट मैन आपके बारे, इस, अ, मैं बता रही हूँ आपको, ये जो, अ, जो टिनियस्ट मैन मतलब, अ, आप बोनों से इसका सेंस लगा लीजिए, इल्फ बोल सकते हैं इनको। इल्फ जो है आपको, अ, सुपर नेचुरल एलिमेंट्स में देखने को मिल सकते हैं। अ, टीजीटी के एस्पिरेंट जानते होंगे, अ, ए मिडनाइट समर्स ड्रीम में इनका थोड़ा बहुत जिक्र है, ठीक है। और ये जो, अ, इल्फ्स होते हैं ना, ये खुद कोई काम नहीं कर सकते हैं, ठीक है, क्योंकि ये कुछ मायावी तौर पे कुछ जादू, अ, मैजिकल ट्रिक से जो है काम कर देते हैं। और ये कैसे करते हैं, ये, अ, जो इनकी, अ, अ, जो परी वगैरह होती है ना, वो जो इनको इंस्ट्रक्शन देते हैं ये उसको फॉलो करते हैं, बाकी ये खुद से कुछ काम नहीं कर पाते हैं, ठीक है। ऐसा भी आपको स्टोरी में देखने को मिलेगा। ओके, वो क्या है, डिश क्लॉथ है, एक cloth used for washing dishes, ठीक है। हैम्पर है, a basket with lid. Grimaced है, स्काउल्ड है, पर्स्ड लिप्स है। His face has this expressions showing disgust, anger and disapproval, जैसा कि मैंने आपको बताया, ठीक है, अपने गुस्सा वाला फेस इसने क्रिएट किया था। And true to his word that little elf began to do Patrick's homework. तो as true to his words, जैसे कि इल्फ ने उसको बोला हुआ था कि वो काम करेगा, that little elf began to do Patrick's homework, तो वो, अ, उसने शुरू कर दिया पैट्रिक का होमवर्क करना, ठीक है। एक्सेप्ट देयर वन ग्लिच, लेकिन एक परेशानी थी, ठीक है। ग्लिच का मतलब होता है एन इनफॉर्मल वर्ड है, a fault in a machine that prevents it from working properly, here hitch और प्रॉब्लम, यानी कुल मिला के एक ट्रबल, कोई परेशानी, ठीक है। The elf didn't always know what to do, जो इल्फ होते हैं ना उनको पता नहीं होता, जैसे मैंने आपको बताया कि कैसे करना है, क्या करना है। एज ही नीडेड हेल्प, उनको हमेशा आवश्यकता पड़ती है, ठीक है, जैसे उनको पड़ती रहती है परियों की आवश्यकता, ठीक है। तो यहाँ तो परी नहीं थी, यहाँ पे तो पैट्रिक था, ठीक है। तो help help sorry help me help me he did say, उस, वो ऐसे बोला, कौन, ये जो टीनियस्ट साइज का मैन था, यानी कि elf. And Patrick would have to help, और पैट्रिक को उसकी हेल्प करनी पड़ेगी, ठीक है जी। इन वॉट एवर वे, किसी भी तरीके से, किसी भी तरीके से, किसी भी रास्ते से उसको उसकी मदद करनी पड़ती, ठीक है। I don't know this word, मैं इस वर्ड को नहीं जानता। The elf squeaked, जी स्क्वीक्ड का मतलब होता है ना कि जैसे, हम्म, कुछ आवाज़ें करना, जैसे चू चू ची ची, है ना, वो इल्फ ऐसा समथिंग कुछ करता रहा होगा। वाइल रीडिंग पैट्रिक्स होमवर्क, जब वो पढ़ रहा होता है किसका, पैट्रिक का होमवर्क, ठीक है। गेट मी एक डिक्शनरी, मुझे एक डिक्शनरी ला करके दो। नो व्हाट्स इवन बेटर, बल्कि ये मत करो, इससे अच्छा ये है कि लुक अप द वर्ड, इस वर्ड को आप देखो, ठीक है, उस शब्द को ढूंढो। And sound it out by each letter, और मुझे एक एक लेटर बोल करके बताओ, ठीक है। When it came to maths, और इस तरीके से जो, अ, जब मैथ सब्जेक्ट की टर-, का टर्न आया तो Patrick was out of luck. तो जो पैट्रिक था वो तो, अ, बिल्कुल ही आउट ऑफ लक हो गया था, ठीक है। कैसे? What are time tables, the elf shrieked. Shrieked का मतलब होता है चिल्लाना, ठीक है। Gave a short high pitched cry. जी, तो वो क्या बोला कि ये टाइम टेबल्स क्या होते हैं, ये इल्क ऐसा बोलता है, ठीक है। We, uh, elves never did that, need that. हमें कभी, हमें, हमें कभी भी, हम सभी इल्फ्स को कभी भी इसकी ज़रूरत नहीं पड़ी, आवश्यकता नहीं पड़ी, ठीक है। And addition and subtraction and division and factors, ये जुड़ा, अ, सॉरी, ये जो गुणा भाग जोड़ घटाव है, ये सब क्या होते हैं, भिन्न, ये सभी क्या हैं। हेयर सिट डाउन, आओ यहाँ बैठो, बिसाइड मी, मेरे बगल। You simply must guide me, तुम मुझे सरलता से बताते चलना, गाइड करते चलना। Elves know nothing of human history, elf जो हैं वो मानवीय इतिहास भी नहीं जानते हैं, ठीक है। To them it's a mystery, तो उनके लिए ये सभी एक रहस्य है। So the little elf already a shouter, तो जो लिटिल, अ, इल्फ होता है वो, अ, ऑलरेडी वो ये सब चीखता चिल्लाता रहा है ना, यानी कि वो एक चिल्लाने वाला बन चुका था, नहीं ये सब वो, अ, काफ़ी देर से उससे, उसके सामने एक्सक्यूजेस क्रिएट कर रहा था। कौन? ये जो इल्फ है वो। जस्ट गॉट लाउडर, ठीक। गो टू द लाइब्रेरी, तो वो जोर से बोला कि जाओ लाइब्रेरी जाओ, ठीक, मुझे लाइब्रेरी ले चलो। I need books, मुझे किताबों की ज़रूरत है। मोर एंड मोर बुक्स, ज़्यादा से ज़्यादा किताबों की ज़रूरत है। And you can help me read them too, और तुम्हें मुझे, अ, तुम्हें मेरी हेल्प करनी पड़ेगी इसको पढ़ने में भी, okay. As a matter of fact every day in every way, और इस प्रकार से क्या होता है कि हर दिन हर तरीके से the that little elf was a nag, तो जो लिटिल इल्फ होता है वो एक चिड़चिड़ा सा, मतलब उसके नखरे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं ना, इसलिए। पैट्रिक वॉज वर्किंग हार्डर, तो जो पैट्रिक होता है वो काफ़ी कठिन परिश्रम करता रहता है। देन इवर एंड, यानी कि पहले से ज़्यादा अब जो पैट्रिक है उसको ज़्यादा परिश्रम करना पड़ रहा था, जैसा कि उसने सोचा था कि इल्फ करेगा मुझे करना नहीं पड़ेगा, लेकिन ऐसा नहीं है, इल्फ के रहते हुए भी उसको काफ़ी हा-, हार्ड वर्क करनी पड़ रही थी, ठीक है। देन इवर, यानी कि पहले से ज़्यादा कर रहा था वो मेहनत, ठीक है। And was it, uh, it a drag, ठीक है, और उसको और भी ज़्यादा खींचा जा रहा था पहले से, मतलब उससे ज़्यादा खींचा जा रहा था पहले से, uh, कठिन परिश्रम करना पड़ रहा था पैट्रिक को कुल मिला के ये, ठीक है। He was, uh, staying up nights, वो रातों को जाग रहा था। Had never felt so weary, और इतना थका हुआ कभी उसने फील ही नहीं किया था। Was going to school with his eyes puffed and blurry, पफ्ड का मतलब होता है सूजी हुई आँखें, ब्लरी का मतलब होता है कि आ, कुछ भी क्लियर ना दिखना, धुंधला धुंधला सा नजर आना, ठीक है। तो जब वो स्कूल जाता था तो उसकी आँखें कुछ उसको इस तरीके से दिखाई पड़ती थी, ठीक है। वो क्या देख लेते हैं। नैग का मीन होता है one who trouble someone all the time by complaining और asking them to do something. जी जैसा मैंने बताया, नैग का मतलब होता है चिड़चिड़ा, यानी हर छोटी छोटी बात पे जो है आ, कुछ ना कुछ शिकायत करते रहना। इसको नैग कह सकते हैं, क्विबल कह सकते हैं, फास्टिडियस कह सकते हैं, फिनिकी कह सकते हैं, ठीक है। ये तो सारे सिनोनिम्स हैं जो कि आपको जानना चाहिए, ठीक है। ड्रैग है an informal word, something dull and uninteresting, यानी किसी का मन नहीं हो लेकिन ज़बरदस्ती उसको खींचना, ठीक है। स्लाली का मतलब होता है सीक्रेट, सिक्रेटिवली, यानी कि कपटता से, धूर्तता से, मक्कारी से, ठीक है। आते हैं एक पॉइंट पे। Finally the last day of school arrived and the elf was free to go. और अंततः लास्ट डे आए स्कूल का जब वो पहुंचा तो आ, क्या होता है कि इल्फ जो है वो जाने के लिए फ्री होता है। As for homework there was no more, अब कोई भी होमवर्क नहीं बचा था। So he quietly and slyly slipped out the back door. तो वो धीरे से और स्लाइली, स्लाइली मतलब कि धूर्तता से, कपटता से वो स्लिप्ड आउट, वो बाहर चला गया पीछे वाले दरवाजे से, ठीक है। पैट्रिक गॉट his as, और जो पैट्रिक है ना उसको अपने एग्जामिनेशन में ए ग्रेड मिलता है। His classmates were amazed, उसके जो क्लासमेट होते हैं ना वो सभी काफ़ी चौंकते हैं। His teachers smiled, उसका उनके जो टीचर्स हैं मुस्कुराते हैं एंड फुल ऑफ प्रेज, और उसकी बहुत तारीफ करते हैं, करते किए मतलब ठीक है पास्ट में जा रहा है वो सब आप थोड़ा डजेंट मैटर, आपको ये थोड़ा सा मैनेज करना पड़ेगा। एंड his parents, और उसके पेरेंट्स भी, ठीक है, सभी ने उसकी तारीफ की। They wondered what had happened to Patrick, तो उनको वो सभी जो है ऐसा चौंकते हैं कि ये पैट्रिक ने कैसे किया। He was now the model kid, अब वो एक आदर्श बच्चा था। क्लीन्ड his room, वो अपना रूम साफ किया। Did his chores, और जो है अपने सभी कार्य को, अपने सभी डीड्स को खुद किया। वाज चीयरफुल, नेवर रूड, और हमेशा खुश रहता था, कभी गुस्सा नहीं करता था। Like he had developed a whole new attitude, और इस प्रकार से उसने अपना एक नया एटीट्यूड बनाया, ठीक है। You see in the end, अब अब तुम देखते हो, तुम कौन जो व्यूअर्स हैं, ऑडियंस है, ठीक है। इन द एंड लास्ट में Patrick still thought he had made that tiny man do all his homework. Patrick को ऐसा लगता है कि जो टिनी मैन यानी जो इल्फ है वो उसका काम कर रहा है। But I will share a secret, लेकिन मैं एक सीक्रेट तुम्हें बताऊंगा, just between you and me, जो हमारे और आपके बीच में है, यानी लिखने वाले और पढ़ने वाले के बीच में है। वो क्या है? It was not the elf, वो कोई पैट, वो इल्फ कोई नहीं, कोई इल्फ नहीं था। Patrick had done it himself, Patrick ने ये सब खुद ही किया था, ठीक है। स्टोरी लिखी है कैरोल मोरो के द्वारा, ठीक है। और ये दो वर्ड छूट गए हैं, देख लेते हैं। किड मतलब होता है इनफॉर्मल वर्ड है ये, ए चाइल्ड, और कोर्स का मतलब होता है work that must be done every day, often boring, ठीक है। Attitude a feeling about someone और समथिंग, ठीक है।
तो ये थी हमारी स्टोरी। स्टोरी में आ, कुछ क्वेश्चन आंसर ये तो बच्चों के लेवल के हैं, लेकिन फिर भी हमको जो है हर एक वर्ड का मीनिंग जानना है और इसका समरी, इसका जो थीम है वो सभी। और जो पैट्रिक की एक्चुअली कहानी है ना, वो ये बताती है कि कैसे कोई जो व्यक्ति होता है वो सफलता को कैसे प्राप्त कर सकता है मेहनत करके, ठीक है, और आत्मनिर्भर बन के, यानी सेल्फ डिपेंडेंट बन के, ठीक है। और लास्ट में देखिए इस स्टोरी में हम लोग को पता चलता है कि पैट्रिक जो है वो इल्फ की बस एक इमेजिनेशन करता रहता है और बाद में इससे क्या होता है कि पैट्रिक का ट्रांसफॉर्मेशन हो जाता है, ठीक है। और ये जो भी उसने सारा काम किया, जो भी मेहनत उसने की, ये उसका खुद का एफर्ट था, जो भी उसको एक ग्रेड मिला, ठीक है। तो ये जो आ, कहानी का जो टाइटल है वो यही है कि उसका काम किसने किया, ठीक है। तो यानी कि इसका मतलब ये जो पूरे लेसन का जो सार है उसका ये है आ, कि पैट्रिक ने किया अपना काम खुद, ठीक है। आंसर में यही आएगा। और इसका जो थीम है ना, इसका प्ले का ये है hard work is the key of success. तो ये थी हमारी आज सिक्स्थ क्लास की पहली स्टोरी और कोशिश करेंगे कि एक दिन में हम दो दो स्टोरीज को कवर कर लें क्योंकि एग्जामिनेशन डेट काफ़ी पास है, ठीक है। कोई सजेशन देना हो तो ज़रूर दीजिएगा, मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thank you so much.